Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, mango का पार्ट सेवन डिस्कस करेंगे एंड पार्ट सिक्स के अंदर ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं। तो ये इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का पार्ट टू रहेगा दोस्तों। ये पार्ट वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पर पार्ट टू आएगा, ठीक है। सो, uh, ये सारे हमने पेस्ट अटैक्स डिस्कस करने थे और इसके अंदर छह हम डिस्कस कर चुके हैं पार्ट सिक्स के अंदर ऑलरेडी। मैंगो हॉपर डिस्कस कर चुके हैं, mealy bug, inflorescence midge, fruit flies, scale insects, bark eating caterpillar. तो ये सारे जो पार्ट्स हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद अब हम stem borer, shoot gall psylla, stone weevil, thrips, fruit borer, leaf webber और शूट बोरर ये डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर। तो शुरू करते हैं फटाफट से स्टीम बोरर के साथ, stem borer sorry. So stem borer का जो बॉटनिकल नेम है, मैंने आपको बताया कि बॉटनिकल नेम और साइंटिफिक नेम्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है पेपर के अंदर। तो यहाँ पर जो साइंटिफिक नेम आ जाएगा that is Batocera rufimaculata, ठीक है, ये इसका बॉटनिकल नेम है या साइंटिफिक नेम है, ओके। और इसके अंदर बेसिकली इसको स्टेम बोरर ही इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जो बीटल का ग्रब होता है ना, जो एग होता है, वो बेसिकली स्टेम के अंदर फीड करता है एंड धीरे धीरे वो अपवर्ड टनल बनाना शुरू कर देगा, खोदना जिसको एक तरीके से हम कहते हैं शुरू कर देगा, और इसकी वजह से जो ब्रांचेज है ना प्लांट की या ट्री की, वो ड्राई आउट होनी शुरू हो जाएंगी। जुलाई या अगस्त के महीने में बीटल्स जो है वो इमर्ज करती हैं और ये एक जनरेशन का पेस्ट होता है इन वन ईयर, ठीक है, मल्टीपल जनरेशंस आपको नहीं देखने को मिलेंगी एक साल में। स्ट्रैटेजी की बात करें, अगर कंट्रोल के कंट्रोलिंग स्ट्रैटेजी की बात करें तो सबसे पहले तो अगर कोई ऑल्टरनेटिव होस्ट ट्री है जो इस पर्टिकुलर स्टेम बोरर को या बेटोसेरा को अट्रैक्ट करता है तो उसको पूरे तरीके से मैंगो ऑर्किड के बाहर रखना है। उसके बाद डेड ट्रीज को रिमूव करें और अगर किसी ब्रांच के ऊपर इन्फेस्टेशन हो चुका है तो उस ब्रांच को रिमूव कर दें और उसको बर्न कर दें ताकि फर्दर पूरे के पूरे ऑर्किड में वो डिजीज स्प्रेड ना हो। ऑर्किड्स को जितना हो सके क्लीन रखें, ओके। उसके बाद अगर ग्रब्स आपको you witness grubs, अगर ट्रंक होल्स में इन्फेक्शन आपको दिखता है तो उन ग्रब्स को आप रिमूव करो मैकेनिकली, ठीक है, और उन होल्स को आयरन वायर या हुक को यूज करके उन होल्स को बंद कर दो और इन ग्रब्स को डिस्ट्रॉय कर दो, ठीक है। आप उन होल्स को क्लीन भी कर सकते हो। उसमें क्या करोगे आप, क्लीन करने के लिए एक कॉटन को सोक करोगे मेलेथियन में और फिर उस कॉटन को इंसर्ट कर दोगे उस होल के अंदर और फिर प्लास्टर कर दोगे मिट्टी से उसके ऊपर ताकि वो पूरे तरीके से क्लीन हो जाए।
नेक्स्ट इसमें हमारे पास आता है शूट गॉल जाइला और एब्जिला सिस्टेला लेटा जो इसका साइंटिफिक नेम आ जाता है। इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है इस पर्टिकुलर पेस्ट की, स्पेशली अगर हम उत्तर प्रदेश, नॉर्थ बिहार, वेस्ट बंगाल की बात करें, वहां पर बहुत सारा हेवॉक ये एक तरीके से पेस्ट क्रिएट करता है। ओके, ये क्या करता है, ग्रीन कॉनिकल गॉल, बड़े-बड़े ना हरे हरे धब्बे, डार्क ग्रीन कलर के धब्बे क्रिएट कर देगा लीव्स के ऊपर। एंड अल्टीमेटली ये जो, जो गॉल्स हैं, ये जो ग्रीन गॉल्स हैं, ये धीरे-धीरे ड्राई होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है, जैसे जैसे जो एडल्ट पेस्ट है वो इमर्ज करेगा। इन्फेक्शन जो शुरू होता है मेनली वो अगस्त के महीने में शुरू होता है। उसके बाद जो फीमेल्स हैं वो लीव्स के मिडरिब्स में अपने एग्स ले करना शुरू कर देंगी, ठीक है, जो नई लीव्स इमर्ज हो रही हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हमारे सामने आता है। मैनेजमेंट के लिए इसको क्या कर सकते हो, जो भी गॉल्स हैं, निम्स हैं, उनको कलेक्ट करो और डिस्ट्रॉय कर दो ताकि पेस्ट फर्दर स्प्रेड ना, ना करे। और इसके अंदर आप थायोमेथॉक्सिन और डाइमेथोएट का स्प्रे भी कर सकते हो अगस्त के मिडल के अराउंड, ठीक है, ताकि इन्फेस्टेशन को आप कम से कम कर सको। नेक्स्ट दोस्तों आ जाएगा आपका स्टोन विविल। तो स्टोन विविल के अंदर बेसिकली जो फीमेल इंसेक्ट है वो क्या करेगी, वो आपका जो पार्शियली डेवलप्ड फ्रूट है ना, अभी जो पूरे तरीके से डेवलप नहीं हुआ है, उसके एपिकार्प के ऊपर या फिर under the rind, rind basically क्या होता है, जो फ्रूट की कवरिंग होती है, ठीक है, उस कवरिंग के नीचे जो राइपनिंग ऑफ द फ्रूट, जो अभी पार्शियली राइपेंड फ्रूट है, वहां पर ये एग्स ले करना शुरू कर देगी, ठीक है। धीरे धीरे जो ग्रब है वो बोर करना शुरू कर देगा, अंदर पल्प के अंदर जाना शुरू कर देगा, जो सीड कोट है उसके ऊपर फीड करना शुरू कर देगा एंड अल्टीमेटली फ्रूट के कॉटिलेडन्स को डैमेज करना शुरू कर देगा। आपका जो फ्रूट पल्प है वो डिस्कलर होना शुरू हो जाएगा जहां पर भी इंफेक्शन रहेगा। इस ये एक बहुत मेजर प्रॉब्लम है क्योंकि ये हमारे एक्सपोर्ट्स को डायरेक्टली इफेक्ट करता है। इसकी मैनेजमेंट के लिए आप क्या कर सकते हो, आप स्टिकी बैंड्स लगा सकते हो। स्टिकी बैंड्स बेसिकली किस लिए होते हैं, ताकि जो विविल्स हैं जो ऑलरेडी एक ट्री ट्रंक के ऊपर आ चुके हैं वो वहां पर चिपक जाएं, ठीक है, वो माइग्रेट ना कर पाए बाकी के ट्रीज के ऊपर, ठीक है, ताकि स्प्रेड जो है वो कम से कम रहे। ऑलराइट, अगर कोई फ्रूट है जो इन्फेक्ट हो चुका है और जो गिर चुका है पेड़ से, उसको कलेक्ट करो और उसको डिस्ट्रॉय कर दो ताकि अगेन डिजीज स्प्रेड ना हो। जो ट्री के बेसिन्स हैं, ठीक है, मैंगो ट्री में आप बेसिन्स बनाते हो ना इस तरीके से ग्राउंड के ऊपर सर्कुलर, उसको कंप्लीटली आपको क्लीन रखना है ताकि एडल्ट विविल्स का कोई भी हाइडिंग वगैरह वो ना क्रिएट कर पाए। और फ्रूट सेट होने से पहले आप डेल्टा मेथ्रिन का स्प्रे कर सकते हो, छह हफ्ते पहले के अराउंड आपको ये स्प्रे करना है।
नेक्स्ट आ जाएगा बेटा थ्रिप्स। थ्रिप्स इसके अंदर जो मेनली स्पीशीज जो इन्फेक्ट करती है that is your Scirtothrips dorsalis. Okay, and काफी एक मेजर प्रॉब्लम है इंडिया के ऑर्किड्स के अंदर, क्योंकि सबसे सिवियर इन्फेक्शन ये one of the severe infections करने वाला ये पेस्ट है। इस पेस्ट के लार्वल और एडल्ट स्टेजेस सबसे ज्यादा डेंजरस होते हैं, ठीक है। और इससे बेसिकली क्या होता है, जहाँ जिस पार्ट के ऊपर इफेक्ट होगा ना ट्री के, वहां पर सिल्वर और ब्राउन कलर के पैचेस क्रिएट होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वहां पर जो प्लांट का सेल है वो कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है। जो फ्रूट्स इन्फेक्टेड ट्रीज के ऊपर ग्रो करते हैं वहां पर आपको फ्रूट जो है वो रस्टी सा दिखेगा, जैसे लोहे के ऊपर रस्ट जम जाता ना, वैसा सा अपीयरेंस उसका दिखेगा। ओके, एंड नए फ्रूट्स की तो कंप्लीट ग्रोथ को ये रोक देता है अगर आप इसको टाइमली ट्रीट नहीं करोगे। इसको मैनेज करने के लिए आप स्टिकी ट्रैप्स का इस्तेमाल कर सकते हो ताकि वो स्प्रेड ना करे। नीम बेस्ड पेस्टिसाइड्स को काफी यूजफुल कंसीडर किया जाता है अगर जो यंग निम्फ स्टेज है उसमें कंट्रोल करने के लिए, ठीक है जी। और ओल्डर निम्फ्स में भी ये उनकी ग्रोथ को काफी ज्यादा स्लो डाउन कर देता है। तो आप नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट या नीम ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो इनिशियल स्टेजेस में अगर आपका पेस्ट है। अगर काफी सिवियर इन्फेक्शन हो चुका है, सिवियर सिवियरली आपके ऑर्किड के अंदर ये इन्फेस्टेशन है, तो उस केस में आप थाइमेथॉक्सेम और इमिडाक्लोप्रिड जैसे इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके बाद जो पेस्ट हमें डिस्कस करना है वो है बेटा फ्रूट बॉरर। फ्रूट बॉरर की बात करें तो ये जो प्लांट है या फ्रूट है उसके मेसोकार्प और सीड दोनों को इफेक्ट करता है, ठीक है। और इसके जो यंग लार्वे होते हैं वो बेसिकली एपिडर्मल टिश्यू को स्क्रैचिंग करते हैं और मैच्योर जो इंसेक्ट होता है वो तो फ्रूट के अंदर ही इट एंटर्स, ओके, और पल्प को फीड करना शुरू कर देता है। और अल्टीमेटली जो फ्रूट है, जो इन्फेक्टेड फ्रूट है, उसमें से आपको एक रेजिन निकलता हुआ दिखेगा, ठीक है, और एक ब्लैक और ब्राउन कलर का ना स्टिकी सा पैच निकलता दिखेगा जो आपको इन्फेक्टेड एरियाज में क्लियरली विजिबल रहेगा। मैनेजमेंट के लिए आप लैम्डा कैलोथ्रिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ओके, एंड 15 डेज के अंदर आप इसको रिपीट कर सकते हैं। Finally leaf webber, leaf webber के अंदर जो साइंटिफिक नेम आ जाता है that is Orthaga eudoxalis Walker, okay, and ये नॉर्दर्न स्टेट्स के अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलता है पेस्ट। जो पुराने ऑर्किड्स हो जाते हैं ना, क्योंकि वहां पर पुराने ऑर्किड्स हैं ना, उनके ट्री कैनोपीज काफी घने होते हैं, डेंस होते हैं, तो स्पेस काफी कम होता है प्लांट्स के बीच में, डेंसिटी हाई होती है, तो वहां पर ये ज्यादा मिलता है। इसका एक कारण ये भी है क्योंकि ये जो पेस्ट है ना, ये शेडी कंडीशंस को प्रेफर करता है, ठीक है, इसीलिए ओल्ड ऑर्किड्स के अंदर ज्यादा देखने को मिलता है। अप्रैल के अंदर इसकी इन्फेस्टेशन शुरू होती है और दिसंबर तक चलती है। इनिशियली जो कैटरपिलर्स हैं वो लीफ के सरफेस के ऊपर फीड करते हैं।
मैनेजमेंट के लिए जो लीफ वेब्स अगर आपको विजिबल हैं तो आप उसको मैकेनिकल वे में रिमूव करें एंड उनको डिस्ट्रॉय कर दें, और साथ-साथ आप लैम्डा कैलोथ्रिन का स्प्रे कर सकते हैं। फाइनली आपका आ जाता है शूट बॉरर। तो शूट बॉरर की अगर हम बात करें, क्लुमेटिया ट्रांसवर्सा वॉकर इसका साइंटिफिक नेम है। इसमें जो लार्वे है वो मिड रिब्स में एंटर कर जाएगा लीव्स के, ठीक है, और धीरे-धीरे वो शूट्स के अंदर भी एंटर करना शुरू कर देगा और टनल बनाना शुरू कर देगा नीचे की तरफ। और जो पेस्ट है वो, अ, अपना एक्सक्रीटा जो उनका वेस्ट है वो प्रोड्यूस करेंगे एंट्रेंस होल्स के ऊपर, जिसकी वजह से शूट जो है वो हॉलो होनी शुरू हो जाती है, खोखली होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। धीरे धीरे लार्वे यंग शूट्स के अंदर एंटर करेगा एंड अल्टीमेटली आपकी लीव्स जो है वो गिरनी शुरू हो जाएंगी, झड़नी शुरू हो जाएंगी और आपकी शूट्स जो है वो भी सूखनी शुरू हो जाएंगी, विल्टिंग शुरू हो जाएगी। मैनेजमेंट के लिए अगेन लैम्डा कैलोथ्रिन का आप स्प्रे कर सकते हैं फोर्टनाइटली, यानी कि 14 दिन के इंटरवल के ऊपर, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे सारे के सारे जो इन्फेक्शंस हैं, अ, जो पेस्ट अटैक्स हैं वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए हैं। 13 पेस्ट अटैक्स हमने, अ, मैंगो के डिस्कस किए हैं और इसके अंदर से ही मल्टीपल क्वेश्चंस बनेंगे। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ कोर्स है एग्रीकल्चर का, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सिर्फ 300 रुपए का कोर्स पड़ता है आफ्टर यूजिंग दिस कोड। और अभी आप IBPS AFO के पेपर के बहुत पास हो तो अल्टीमेटली एक क्वेश्चंस आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। थर्टी थर्टी क्वेश्चंस के क्विजेज हैं बेसिकली, तो आप पहले टेस्टिंग भी कर सकते हो, आप एक तरह से टेस्ट अटेम्प्ट करोगे, आपको पता चल जाएगा आपको कितना आता है कितना नहीं आता, और फिर आप डिटेल सोल्यूशन से लर्निंग प्रोसेस के अंदर भी जाओगे। तो काफी यूजफुल अल्टीमेटली ये कोर्स आपके लिए रहने वाला है अगर आप AFO का पेपर इस साल दे रहे हैं मेंस में। With this we come to the end of the lecture guys, and I would request कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, अच्छा रहेगा, नोटिफिकेशंस आती रहेंगी आपको जो भी लेक्चर्स अपलोड होंगे। टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलिए मिलेंगे अब अगले लेक्चर में, till then take care and bye.